यह तस्वीर है किसी फिल्म सेट से नहीं है यह तस्वीर है श्री लंका से जहां हजारों सरकार विरूधी प्रदर्शन कारियों ने सुनिवार के बाद सही राश्ट्रपती गोडबाया राजपक्षे और प्रधान मंत्रे रनेल विक्रम सिंगे के आवासों पर कबजागरना शुरू कर दिया था श्री लंका के प्रधान मंत्री का निवास टेंपल ट्रीज नाम से जाना जाता है रविवार को वहां एक साइन बोड़ लगा गया था जिसमें लिखा था कि जनता के लिए खुला है नाराज श्री लंकाई प्रदर्शन कारियों ने प्रधान मंत्री र इतना ही नहीं प्रधानमंत्री आवास को फूख दिया गये जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताए लोगों ने पुलिस द्वारा लगाए गए सुरक्षा घेरे को तोड़ दिया खेर इस प्रदर्शनकारी राष्ट्रपती आवास में बने स्विमिंग पूल में नहाते हुए भी दिखाए दिये इतना ही नहीं वीडियो में प्रदर्शनकारी राष्ट्रपती आवास की रसोई और घर में घुमते हुए दिखाए दिये कुछ प्रदर्शन खारी कैरम भी केलते हुए नजर दिखाए दिये तो कुछ स्विमिंग पूल में नहाते हुए तो कुछ खाना खाते हुए खेरिन सब के बीच श्री लंका में राश्टरपती गोडबाया राजपक्षे के इस्तिफे के बाद श्री लंकाई पारिटिया सरवदलिया अंतरीम सरकार बनाने पर सहमत हो गई है इसे बीच प्रदर्शन उग्र होते देख अग्याद जगह पर चिपे राश्टरपती गोडबाया ने अधिकारियों को रसोई गैस के सुचारू वितरन को सुनिश्चित करने का आदिश दिया है अब ये महज है कि एक देश का इस तरह से दिवालिया होना आम जन्ता का इस तरह से आवासों पर कबजा करना आवास को फूख देना साफ तोर पर दिखाई देता है कि ये परिस्तिती वाकई कितनी गम्भी है जिससे निकल पाना फिलहाल असंभव दिखाई दे रहा है अपको क्या लगता है हमें कमेंट्स में जरूर बता है